मेरे लिए क्रिएटिविटी में simplicity and simplicity is very difficult to achieve. एक पत्थर है जिसको बिल्कुल शेप नहीं है, उस पत्थर के अंदर श्री कृष्ण या राम की मूर्ति है, आपको पहले से मालूम है। आप क्या करते हो, अनवांटेड चीज़ें वो पत्थर की निकालना शुरू करते हो कि ये मुझे नहीं चाहिए, ये मुझे नहीं चाहिए। छिन्नी और हथौड़े से आप सब उसको निकालना शुरू करते हो, तब जाके आपको फाइनली जो मूर्ति जो क्रिएटर ने पहले देखी है माइंड में कि मुझे ये बनाना है, उसको बनाने के लिए आपको लेयर निकालना पड़ती है।
माइंड में देखिए उसको।
क्रिएटिविटी फॉर मी इज़ जो अननेसेसरी लेयर्स होते हैं, जो अनवांटेड लेयर्स होते हैं, उसको निकालते जाओ। तो creativity for me is making things simple, making things approachable, making things communicable, लोग जिसको कम्युनिकेट कर सकते, लोग जिसको देख के अंडरस्टैंड कर सके।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच बड़े शानदार गेस्ट मौजूद हैं, director हैं, प्रोड्यूसर हैं, ताली, मैं अटल हूँ जैसी शानदार पिक्चरों को इन्होंने डायरेक्ट किया, आठ बार national award winner. Please welcome Ravi Jadhav ji on our show.
नमस्कार, नमस्कार। और मैं भी बहुत खुश हूँ इस, इस पॉडकास्ट के आने के लिए कि मैं का, काफ़ी दिन से राह देख रहा था, मैं मुझे कब बुलाएंगे आप। फाइनली आपका बुलावा आ गया। I am very happy.
So Ravi ji, ये जर्नी कैसे शुरू हुई कि एक छोटे से गांव से निकल कर के नेशनल award winning director, अगर आप शॉर्ट में समझा सकें तो।
मैं वली में रहता था मुंबई में पहले, और वहाँ पे मेरे पिताजी मिल वर्कर थे। टेक्सटाइल मिल तब काफ़ी हुआ करती थी यहाँ पे मुंबई में, और मिल वर्कर थे। और वो, अ, उनकी हॉबी थी गाना, हारमोनियम बजाना। तो मुझे लेके जाते थे, अ, गांव में। हमारे गांव में हर साल में एक बार नाटक होता है, बहुत, अ, अमेच्योर लेवल का नाटक रहता है, बट मेरा गांव कोंकण में है। वहाँ पे, अ, मुझे बचपन में नाटक के लिए लेके गए, मैंने एक, एक छोटा सा पार्ट लिया था उसमें। एंड, अ, तब पहली बार मैंने स्टेज देखा, तो पहली बार मैंने, मैं स्टेज पे गया और मैंने, अ, एक बाल शिवाजी की भूमिका की थी उसमें, अ, जिसमें वो देख के हमारे गांव में ये एक, एक आदत है कि सब लोग अगर अच्छा लगा काम तो एक रुपया, पाँच रुपया, दस रुपया ऐसे गिफ्ट देते हैं। तो मुझे उस, उस, उस टाइम एक सौ दस रुपये मिले थे और मुझे इतनी खुशी हुई थी।
वाह।
अ, खुशी इस बात की नहीं हुई थी कि पैसा मिला, खुशी इस बात की हुई थी कि दूसरे दिन सब लोग आके ब्लेसिंग देते थे, तूने अच्छा काम किया, आगे जाके ऐसा ही काम करना। तो मेरे लिए एक नया एक्सपीरियंस था कि, अ, स्टेज पे जब हम काम करते हैं, लोग कितना पर्सनली लेते हैं उसको, लोग किस तरीके से हमारे पास देखते हैं, कितना प्यार करते हैं। और तब, अ, कभी सोचा नहीं था ज़िंदगी में आगे जाके मैं कभी फिल्म बनाऊंगा। अ, बाद में, अ, डेफिनेटली स्कूलिंग स्कूलिंग हुआ। उसके बाद में मुझको ड्राइंग की मुझे हॉबी थी, मुझे मुझे चित्रकला में कुछ करना था। तो घर की परिस्थिति ऐसी थी कि सबने बोला कि साइंस, आर्ट या कॉमर्स करो, क्योंकि वो करने से बहुत जल्दी जॉब मिलता है। तो मैंने बहुत समझाया उनको कि आर्ट भी है कुछ, तो आर्ट में कुछ कर सकते हैं, उसमें भी बाद में कमाई हो सकती है, बट कमाई से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन बहुत मिलता है। बट नहीं माना किसी ने, तो मैंने साइंस लिया, दो साल साइंस किया। पता ही नहीं अब तक मालूम नहीं डेरिवेटिव्स और इंटीग्रेशन क्या होता है। <laughs> तो तब तो बहुत पसीने आते थे जब कॉलेज जाता था, बट जो हुआ वही ट्वेल्थ फेल, ट्वेल्थ में कुछ हुआ नहीं। बाद में वापस शुरुआत की, पिताजी ने बोला अब तू तेरा खुद का देख ले, अभी मैं <laughs> तेरी फ़ी नहीं भर सकता। तो आई स्टार्टेड, मैं मैंने पेपर डालना शुरू कर दिया। मैं उसी मिल में काम करना शुरू किया मैंने, जब मेरा पिताजी काम करते थे, मैं मिल में काम करता था, पेपर डालता था, एंड देन मैंने जे स्कूल ऑफ आर्ट में एडमिशन लिया। तो J J school of applied art में जब मैंने एडमिशन लिया, तब से मुझे लगता है कि एक लाइफ चेंज हुआ। मुझे जो करना था वो करने को मिला पहली बार। मुझे आर्ट में कुछ करना था, ड्राइंग में कुछ करना था। तो जब जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में मैं गया और तब से मैंने आई थिंक मुड़ के नहीं देखा। तब से मैंने जो करना था मुझको मैंने करने की कोशिश की।
तो शुरुआत as an advertising creative head and then you enter into movies.
film या पहले देन मैं 1995 में I join ad agency called Draft F C B Ulka. बहुत बड़ी एड एजेंसी है, हमारे पास uh, बहुत बड़े बड़े इंटरनेशनल इंडियन अकाउंट्स थे, जहाँ पे uh, मैंने काम करना शुरू कर दिया। काफ़ी सारे एड डिज़ाइन की, पहले मैं ग्राफिक डिज़ाइनर था, बाद में स्लोली स्लोली लिखना शुरू कर दिया एड्स। जब एड्स लिखना शुरू कर दिया तब हमारी एजेंसी ने कहा कि आप जाके शूटिंग अटेंड करो, तब मैंने शूटिंग अटेंड करना शुरू कर दिया। और हमारा एक अकाउंट था Zee, one of the account of F C B. तो uh, मैं जिस ग्रुप में था तो उस उसमें जी के अकाउंट था, तो मैं उनके सब सीरियल के कैंपेन करता था, टीवी उनके होर्डिंग्स बनाना बनाता था। तो पहली बार मैंने ये एंटरटेनमेंट वर्ल्ड नज़दीक से देखा जब मैं वो उस सब होर्डिंग करता था तब। और तब माइंड में ऐसा आता था कि यार ये अच्छा है, फिल्म भी करना चाहिए। और पैरेलली ये चल रहा था कि जब मुझे एडवर्टाइजिंग में अवार्ड मिलते थे तब मेरे पिताजी पूछते थे तेरा नाम कहाँ है। कि एडवर्टाइजिंग में ऐसा होता है कि एडवर्टाइजिंग में अवार्ड मिल जाता नाम आता है कि X Y Z creative team, ऐसा नाम आता है। तो पिताजी तो पूछते थे तेरा नाम कहाँ पे है, तूने इसमें क्या किया? बोले मैंने किया है, बट तेरा नाम क्यों नहीं आया, तो तेरा नाम आने के लिए कुछ तो कर। तो यहाँ से एक सीड मन में आया कि मैं क्या करूँ। तब तक तो एड फिल्म बनाना शुरू किया था मैंने, तो सोचा एक फिल्म लिखूंगा, एक फिल्म करूँगा और देखूंगा क्या होता है। तो मैंने मेरी पहली फिल्म की नटरंग, जो 2010 में रिलीज़ हुई मराठी में, जिसमें अतुल कुलकर्णी थे और जिसको नेशनल अवार्ड मिला, और काफ़ी लोगों को वो फिल्म बहुत ही अच्छी लगी। उसके गाने अब तक काफ़ी घरों में बजते हैं। और जब उसको नेशनल अवार्ड मिला तो उसके बाद लगा कि अभी एक और फिल्म करके देखते हैं, <laughs> बिकॉज मेरी एजेंसी ने मुझे बताया था कि अगर कुछ हुआ नहीं तो वापस आ जा, <laughs> क्योंकि फिल्म मेकिंग ऐसा ऐसा वर्ल्ड है ना कि हम कुछ बोल नहीं सकते कि ये सिनेमा हिट होगा या ये फिल्म को अवार्ड मिलेगा या ये फिल्म फ्लॉप होगा, कोई बोल नहीं सकता। हम कोशिश करते हैं अच्छा काम करने का, पर फाइनली सब कुछ ऑडियंस के हाथ में होता है। तो पहली फिल्म तो चली, अवार्ड भी मिला।
दूसरी फिल्म की बाल गंधर्व, तो बाल गंधर्व को भी नेशनल अवार्ड मिले, वो भी लोगों को बहुत अच्छी लगी।
लवली, बैक टू बैक पहली दो में।
हाँ, और तीसरी फिल्म मैंने बनाई मैंने बालक पालक, जो सेक्स एजुकेशन पे थी, जो 2013 में रिलीज़ हुई थी, मराठी फिल्म थी, जिस जो, जो बहुत पॉपुलर हुई महाराष्ट्र में। और उस फिल्म के बाद मेरे ऑफिस वालों को मालूम पड़ा कि वापस नहीं आएगा, अभी ये फिल्म में रहेगा, और तब से मैं बेसिकली फिल्में करता हूँ।
आप जैसे डायरेक्शन में आ गए तो कई बार लोग कहते हैं कि आपके अंदर एक वो बेसिक क्वालिटी बचपन से होनी चाहिए किसी फील्ड, क्रिएटिव फील्ड में जाने के लिए, तो आपके अकॉर्डिंग ये लर्नेबल है ये स्किल्स, या फिर कुछ सीड बचपन से भी होना चाहिए आपके अंदर?
मुझे लगता है काफ़ी सारे कोर्सेस आजकल हैं फिल्म मेकिंग सिखाने के, पर मोस्ट इम्पॉर्टेंट यह है कि आप में खुद में वो एक क्वालिटीज़ होनी चाहिए। मैं मानता हूँ वो क्वालिटी ऑब्जर्वेशन, आप किस तरीके से उस चीज़ को देख रहे हो। मैं मानता हूँ कि मैं अगर मैं खुद का एग्जांपल दूँ तो हम तीन भाई हैं। मेरा बड़ा भाई अभी भी अभी रिक्शा चलाता है, सबसे बड़ा भाई मेरा। जब मेरा सेकंड नंबर का जो भाई है मेरा, वो एक, एक छोटे कंपनी में काम करता है, मैं फिल्म director बन गया। हमारे टीचर सेम थे, हमने बुक पढ़ी वो सेम थी, हमारे नेबर्स सब सेम थे, हमारे सब रिलेटिव सेम थे। तो ऐसा क्यों हुआ कि मैं director डायरेक्शन में गया, मेरा भाई रिक्शा चलाना शुरू कर दिया, मेरा जो सेकंड नंबर भाई है वो एक कंपनी में काम करता है। तो ये सोचते सोचते मुझे ऐसा लगा कि बेसिकली टीचर से ज़्यादा स्टूडेंट इंपॉर्टेंट होता है, कि टीचर सिखाता है सेम बात पचास स्टूडेंट को, लेकिन वो पचास स्टूडेंट में से हर स्टूडेंट कुछ तो अलग लेके अपने घर पे जाता है। शायद मैं उस टाइम जो टीचर सिखाते थे उसमें शायद मैं आर्ट ढूंढता था, शायद मेरे में वो था कि मैं आर्ट कैसे ढूंढूँ। तो बेसिकली वो जो ऑब्जर्वेशन की जो सीड्स पहले से बचपन में थी ना, कि अगर मैं कोई गाँव में जाऊँ तो मैं हमेशा एस टी एस टी का बोर्ड देखता था कि एस टी कहाँ से आएगी और कहाँ जा रही है, ये बस कहाँ से आने आएगी और कहाँ जा रही है। तो हमेशा मैं ऑब्जर्व करता था, मैं ऑब्जर्व करता था बाजू में आदमी कौन बैठा है, उसकी क्या आदत है, वो क्या बात करता है। मैं ऑब्जर्व करता था कंडक्टर को। तो ये जो ऑब्जर्वेशन की जो आदत बचपन से लगी थी ना, आई थिंक वो ऑब्जर्वेशन से आई थिंक मैं आगे जाके मैं ऐड करने लगा, मैं फिल्में बनाना लगा। क्योंकि एड्स में भी ऐसा होता है कि आपके एड्स में अलग क्या है, आपके एड्स में वो क्या अलग है जो बाकी एड्स से अलग है। सब लोगों को उसमें क्या अच्छा लगता है, लोगों को तभी अच्छा लगता है जब लोग बोलते हैं हाँ मुझे मालूम है, ये मेरे साथ भी हुआ है। वो आपको कब मालूम पड़ेगा? जब आप लोगों को ऑब्जर्व करोगे, जब आप लोगों को देखोगे। तो मुझे लगता है कि ऑब्जर्वेशन is सबसे इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट एलिमेंट है। जब आप कोई भी क्रिएटिव फील्ड में जाओ, आप किसी भी क्रिएटिव फील्ड में हो, आप पेंटर हो, आप फोटोग्राफर हो, आप director हो, आप राइटर हो, ऑब्जर्वेशन मेरे हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट क्वालिटी होनी चाहिए।
आई थिंक जब आप ऑब्जर्व कर रहे हैं तो ही आप बहुत ज़्यादा रियल वे में ऑडियंस तक उसे पहुंचा पाएंगे, right?
Absolutely, yes yes yes.
So creativity क्या है आपके अकॉर्डिंग, व्हाट इज़ क्रिएटिविटी? और अपने अंदर की क्रिएटिविटी को स्पार्क करने के लिए कोई रिचुअल है जो आप फॉलो करते हो, या how do you spark creativity?
मेरे लिए creativity means simplicity, and simplicity is very difficult to achieve.
True.
Means there are two type of you know film making processes. एक होता है the process like a painting. इस जिस पेंटिंग में आप क्या करते हो, पेंटिंग में आप कलर के ऊपर एक एक कलर अप्लाई करते जाते हो कैनवास के ऊपर। एक ब्लैंक कैनवास होता है, वो ब्लैंक कैनवास पे आप एक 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 कलर अप्लाई करते जाते हो, अप्लाई करते जाते हो, लेयर पे लेयर ऐड करते जाते हो, तब जाके फाइनली आपका वो एक पेंटिंग जो आपको बनाना है वो बनता है। दूसरा अप्रोच है इट्स लाइक अ स्कल्पचर, जहाँ आपको पहले से मालूम होता है एक पत्थर है जिसको बिल्कुल शेप नहीं है, उस पत्थर के अंदर श्री कृष्ण या राम की मूर्ति है, आपको पहले से मालूम है। आप क्या करते हो, अनवांटेड चीज़ें वो पत्थर की निकालना शुरू करते हो कि ये मुझे नहीं चाहिए, ये मुझे नहीं चाहिए। छिन्नी और हथौड़े से आप सब उसको निकालना शुरू करते हो, तब जाके आपको फाइनली जो मूर्ति जो क्रिएटर ने पहले देखी है माइंड में कि मुझे ये बनाना है, उसको बनाने के लिए आपको लेयर निकालना पड़ती है।
माइंड में देखिए उसको।
क्रिएटिविटी फॉर मी इज़ जो अननेसेसरी लेयर्स होते हैं, जो अनवांटेड लेयर्स होते हैं, उसको निकालते जाओ, उसको इस सिंपलिस्टिक लेवल तक लेके जाओ कि गांव में कोई एक सिंपल एक कोई किसान बैठा हो, उसके साथ भी आपने आप कम्युनिकेट कर सकते हो कि ये फिल्म का ये सब्जेक्ट है। वो सिंप्लिसिटी अचीव करने के लिए आपको एक तो आर्ट और क्राफ्ट मालूम होना चाहिए। आपको स्कल्पचर का जो आर्ट है कि किस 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 जोर से मुझे वो हथौड़ा मारना है, जब मुझे मेरा उतना ही पत्थर का छिलका वहाँ से निकलेगा, वो एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए, तभी आप सिंप्लिसिटी अचीव कर सकते हो। तो creativity for me is making things simple, making things approachable, making things communicable, लोग जिसको कम्युनिकेट कर सकते, लोग जिसको देख के अंडरस्टैंड कर सके। तो for me making film is like that.
Recently आपने जैसे ताली बहुत आपका फेमस रहा, सो जब आप ऐसी पिक्चरें अप्रोच करते हैं जो कि सेंसिटिव टॉपिक पे हैं, तो आप जो रियलिटी है वही प्रोजेक्ट करते हैं या फिर आपकी खुद की जो फिलोसफी है उस चीज़ को लेकर के वो भी आपके डायरेक्शन में आती है? So how it happens?
दोनों बायोग्राफी थी, ताली बायोग्राफी थी गौरी सावंत की जो ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट है, उनकी बायोग्राफी थी, और मैं अटल हूँ अटल जी की बायोग्राफी थी। दोनों बहुत डिफिकल्ट थी इन टर्म्स ऑफ लोगों तक लेके जाना, बिकॉज दोनों का लाइफ लोगों को मालूम था। गौरी सावंत का लाइफ भी काफ़ी सोशल मीडिया में काफ़ी जगह पे लोगों को मालूम था कि ये उनकी उनकी स्टोरी ये है।
राइट,
या अटल जी के लाइफ में लाइफ के बारे में आई थिंक पूरे भारत की जनता के बहुत लोग उन पर बहुत प्यार करते थे, तो लोगों को मालूम था कि एक स्टोरी ये क्या है कहानी।
राइट,
चैलेंज ये था कि उनको जो मालूम है वो उनको दिखाना है, बिकॉज उनको वो देखना है, अरे ये तो मुझे मालूम है।
वैलिडेशन मिलेगा,
यस, उनके साथ ऐसी चीज़ें दिखाओ जो उनको मालूम नहीं है बिल्कुल। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं किसी भाषण को जा रहा हूँ, ये कहाँ तो लिखा है कि अटल जी ने ये भाषण दिया, उसके पहले क्या हुआ था एक घंटे पहले वो किसी को पता नहीं, हाँ बैकएंड में क्या चल रहा है या उस भाषण के बाद क्या हुआ, वो किसको मालूम नहीं।
वो नहीं पता किसी को बैकएंड में क्या चल रहा है।
इस जगह पे आपका ऑब्जर्वेशन, इस जगह पे आपका अनुभव, आपका एक्सपीरियंस काम आता है कि आप सोचते हो कि क्या हुआ होगा। आप कुछ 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 टाइम के लिए आप खुद को वहाँ लेके जाते हो, आपका एक्सपीरियंस बिल्कुल नहीं होता उस फील्ड में, लेकिन आपको वहाँ जाना पड़ता है कुछ टाइम के लिए। आपको अलग अलग डायरेक्शन में सोचना पड़ता है, शायद ये का उन्होंने ये सोचा होगा या शायद ये सोचा होगा, और फाइनली आपको एक जगह पे आना पड़ता है और बोलना नहीं शायद उन्होंने ये सोचा होगा। तो वो एक डिफ़िकल्ट प्रोसेस होती है हमारे लिए कि एग्जैक्टली क्या करना है वहाँ पे। एंड बायोग्राफी मैं हमेशा मानता हूँ, बायोग्राफी करना इज़ अ रिस्पॉन्सिबिलिटी, बिकॉज किसी ने वो लाइफ ऑलरेडी जिया हुआ है। It's not a fiction, it's a real thing. किसी ने वो लाइफ जिया हुआ है, उस पर सबसे सबसे बड़ा अधिकार उनका है जिन्होंने वो लाइफ जिया हुआ है। तो कहीं कभी कभी भी वो ताजमहल को आप ईंट मत लगाओ, ताजमहल को ताजमहल ही रहने दो। तो इसलिए उनकी जो सुंदरता है लाइफ की, उनके जो चैलेंजेस है, उन, उन, उनके जो परिश्रम है, उनको आप कैसे लोगों तक लेके आओ, और जिस वो लेते आते हुए आप ऐसा क्रिएटिव लिबर्टी मत लो जिसको उसको ताजमहल को ईंट लगे। इनफैक्ट आप ऐसे उसको करो जो और निखारे, जो और ब्यूटीफुल दिखे।
तो कई बार पिक्चर को रियल रखने में और उसे कॉमर्शियली हिट बनाने में दोनों में कोई डिलेमा आता है, तो उस डिलेमा से कैसे डील करते हैं कि एक साइड ड्रामा भी शायद क्रिएट करना है, कमर्शियल सक्सेस भी बनानी है, एक साइड उसको एज रियल एज पॉसिबल भी रखना है, तो how do you deal with that dilemma?
Luckily जो मेरी पढ़ाई जिस सब्जेक्ट में हुई है उसका नाम है commercial art.
Commercial art, okay ओके,
हाँ, इसको अप्लाइड आर्ट भी बोलते हैं। तो उस उस उसको उसका नाम है कमर्शियल आर्ट, जिसमें मैंने डिग्री ली है। अभी उसमें कमर्शियल भी है, उसमें आर्ट भी है। मैं आपको कुछ फिल्म के एग्जांपल देता हूँ। फॉर एग्जांपल लगान, जिसमें कमर्शियल भी है लेकिन आर्ट भी है।
बहुत ब्यूटीफुल,
इसको ब्यूटीफुल है। राज कपूर की आप कोई भी फिल्म देखिए, उसमें कमर्शियल भी है, उसमें आर्ट भी है। अब गुरुदत्त की कोई भी फिल्म देखिए, उन पर कमर् उसमें कमर्शियल भी है, उसमें आर्ट भी है। मुझे वो फिल्में अच्छी लगती है जिसमें कमर्शियल भी हो और जिसमें आर्ट भी हो। आप खाली कमर्शियल के पीछे भाग के आर्ट को मत छोड़ो, और आप, आप खाली आर्ट के पीछे भाग के आप कमर्शियल को मत छोड़ो। वो दोनों का आप जंक्शन बनाओ। ये दो डिफरेंट ट्रैक्स है, जो डिफरेंट डायरेक्शंस, वो जिस जंक्शन पे एक साथ आती है, जो बैलेंस होती है परफेक्टली, जब बैलेंस होती है, I think that junction is a most beautiful film. जैसे राजकुमार हिरानी की फिल्म जो पहली फिल्म थी मुन्ना भाई, that's a commercial also, that's art also. So I think जहाँ जहाँ कमर्शियल और आर्ट का जहाँ मिलन होता है ना, वहाँ बहुत अच्छी फिल्में बनती, जहाँ वहाँ मैजिक क्रिएट होता है।
मैजिक क्रिएट होता।
तो only commercial is not enough, only art is not enough. इन दोनों का ब्लेंड अगर किसी ने ब्यूटीफुली किया, that's I think most beautiful thing. Luckily मुझे लगता है नटरंग, बाल गंधर्व, बालक पालक, देन मैंने एक फिल्म की थी न्यूड नाम की, देन uh, ताली, मैं अटल हूँ। आई थिंक ये कोशिश थी कि कमर्शियल और आर्ट को हम कैसे ब्लेंड करें, और हमेशा ये कोशिश रहती है कि कमर्शियल एस्पेक्ट डेफिनेट चाहिए, बिकॉज uh, जो प्रोड्यूसर होते हैं हमारे, जो रिस्पेक्टेड प्रोड्यूसर है, उन्होंने वो उस पर पैसा इन्वेस्ट करते हैं, तो उनको उनका रिटर्न भी मिलना चाहिए डेफिनेटली। मुझे भी मेरा आर्ट का एक सेटिस्फेक्शन मिलना चाहिए। तो दोनों का अगर ब्लेंड हुआ तो आई थिंक जो मैजिक क्रिएट होता है, जो ऑडियंस को भी अच्छा लगता है।
आप इतने समय से इस इंडस्ट्री में हैं, सो क्या आप देख रहे हैं कि जो व्यूअर्स हैं उनकी psychology और उनकी पसंद नापसंद में क्या चेंजेस आप देख रहे हैं? बिकॉज़ रिसेंटली देखा जाए तो जब से ओटीटी आया है तो फिल्म्स की जो सक्सेस है वो काफ़ी अनसर्टेन रहती है। एक स्पेसिफिक टाइप की पिक्चरें ज़्यादा हिट होती हैं, कुछ ऐसी हैं जो ओटीटी पे जा कर के ज़्यादा हिट होती हैं। So what is your take on this, how the perception of audience is changing towards film making?
मुझे लगता है पहले से जब हम जब हमारे यहाँ रामलीला होती थी, जो एंटरटेनमेंट का एक ही फॉर्म था रामलीला, जब गांव के लोग जाके गांव में जब कोई बड़ी यात्रा हो तो रामलीला होती थी, लोग जाके वो फॉर्म देखते थे, उनके लिए सबसे बड़ा एंटरटेनमेंट वही था। उस ज़माने में जो नॉर्मल फार्मर था या जो किसान था वो खुद को कुछ पल के लिए राम समझता था, वो कुछ पल के लिए समझता था कि मैं रावण को मारूंगा। कुछ वक्त के लिए उसके हाथ में वो पावर आ जाती थी और उसको उसको वो वो देखने में बहुत मज़ा आता था। वही मैजिक अब तक चालू है। आप अगर पीछे मुड़ के जब सक्सेसफुल फिल्म देखोगे आप, जो शोले हो, जंजीर हो, जो बड़ी बड़ी फिल्में जो बहुत बड़ा सक्सेसफुल जिसको मिला है, उसमें हर फिल्म में ऑडियंस ने खुद को देखा है। ऑडियंस को लगता है कि मैं हूँ ये, कुछ कुछ पल के लिए उसको लगता है कि ये मैं हूँ या मैं ये चाहता था करना। आज भी ओटीटी में, ओटीटी के साथ भी वही पावर वापस आई हुई है। आज भी लोगों को लगता है कि ये जो मैं देख रहा हूँ वो रियलिटी है और ये रियलिटी मुझे दो तीन कसम किस्म की सिग्नल देती है। एक कि ये ऐसा हो सकता है, या ऐसा हो रहा है, या ऐसा होगा। ये तीन पॉसिबिलिटी रियलिटी आपको देता है। तो ये तीन ही पॉसिबिलिटी पे मेरे बाजू में ये हो रहा है जो मुझे चेतावनी देता है, मैं शायद थोड़ा कॉशियस रहता हूँ। कुछ फिल्म ऐसी होती है लगता है कि शायद मैं भी ये कर सकता हूँ, जो मैजिकल होती है, या ऐसा हो सकता है, तो मुझे वो अच्छी लगती है। बट ओवरऑल इन टोटलिटी या सारांश में अगर कहा जाए तो लोग ज़्यादा रियलिटी रियलिटी की तरफ जा रहे हैं। अभी लोगों को रियल चीज़ें देखनी है, रोजो लोगों को रियल हीरो देखने हैं, रोजो लोगों को ऐसी चीज़ें देखनी है जो उनको पता है लेकिन उन्होंने इस फॉर्म में नहीं देखी। और ये बहुत इंटरेस्टिंग फेज़ है जो मुझे लगता है, क्योंकि इस फेज़ में हर actor को, हर राइटर को, हर director को कुछ इंटरेस्टिंग काम करने को मिलेगा, ऐसा काम करने को मिलेगा जो उसको सेटिस्फेक्शन दे commercially also as well as art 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 wise also.
तो आप इसमें देखते हैं कि जैसे आप क्रिएटिव फ्रीडम में कितना डिफरेंस देखते हैं, जैसे आप कुछ ओटीटी के लिए बनाते हैं तो do you feel that you have more freedom there कि शायद सेंसर बोर्ड की कटिंग से नहीं गुजरना पड़ता है शायद इतना ज़्यादा, और थोड़ा फ्रीली आप काम कर सकते हैं और ज़्यादा रियल वे में दिखा सकते हैं, तो वो डिफरेंस नज़र आता है?
एक्चुअली देखा जाए तो film making is a team work, ये पूरा टीम वर्क होता है। उस टीम वर्क में क्रिएटिव पीपल भी होते हैं, उस टीम में मार्केटिंग पीपल भी होते हैं, उस टीम में फाइनेंसर भी होते हैं।
ओनली क्रिएटिव लोग से फिल्म नहीं बनती, ओनली फाइनेंसर से फिल्म नहीं बनती, ओनली मार्केटिंग पीपल से फिल्म नहीं बनती। ये जो तीनों साथ में आते हैं तभी फिल्में बनती है।
जी।
मैं एडवर्टाइजिंग से बिलोंग करता हूँ, तो मैंने ना ये बारह साल बहुत मैंने करीब से देखा है कि अगर कोई मैं ऐड बनाता हूँ तो मैं भी मैं भी मार्केटिंग टीम आके बोलती है ये चेंज करना थोड़ा, ये थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा, शायद क्लाइंट को ना मे बी उसका ऐड इस तरह से चाहिए। तो वो उनके पॉइंट ऑफ व्यू सुन के उसको रिजेक्ट ना करते हुए उस पर सोचना चाहिए कि क्या क्यों बोल रहे हैं ये, ये क्यों बोल रहे हैं, what what is the point there, because इस टीम के हर आदमी का एम एक ही है, उस फिल्म को सक्सेसफुल बनाना। क्रिएटिव कभी नहीं चाहता खराब फिल्म बनाए, मार्केटिंग वाले कभी नहीं चाहते खराब फिल्म बनाए, ना फाइनेंसर चाहते खराब फिल्म बनाए। ये सभी लोग एक ही मोटिवेशन से मोटिवेशन से काम करते हैं, फिल्म अच्छी चलनी चाहिए, पॉपुलर होनी चाहिए, तभी जाके हम जो भी कहना चाहते हैं वो ऑडियंस तक पहुँचेगा। तो करेक्शंस अभी भी होते हैं और काफ, काफ़ी सारे करेक्शंस होते हैं। We are to be mentally prepare for that कि करेक्शन तो आएंगे। मुझे ऐसा लग ऐसा नहीं लगता कि कोई ऐसी फिल्म होगी जो जो डायरेक्टर ने कंसीव की एज इट इज़ वो रिलीज हुई है। बहुत कम एग्जाम्पल हो गए, बहुत ही कम एग्जाम्पल हो गए। हर चीज़ में there are point of views, there are suggestions, there are corrections, but as a director मुझे वो कामली सोचना पड़ता है कि basically is that correction making any sense, is there any point that I will explain them what I want to do, so I will explain them और दे विल एक्सप्लेन मी। जिसके एक्सप्लेन का तरीका अच्छा होता है वो जीत जाता है, जो अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करता है। बट कभी कभी ऐसा होता है ना, director को ऐसा लगता है कि अरे यार मैंने इतना अच्छा सोना बनाया लेकिन ये करेक्शन की वजह से वाट लग गई। ऐसा नहीं होता। आई थिंक करेक्शन देने का पॉइंट ऑफ व्यू सोचिए कि वो क्यों बोल रहा है ये, उसका एक्सपीरियंस है ना इसमें कुछ तो। तो मैं हमेशा टीम वर्क पे बिलीव करता हूँ, मैं हमेशा बिलीव करता हूँ yes there will be corrections, yes there will be a fight between director producer, yes there will be there will be fights, there will be point of view on certain scenes, but अगर सब मिल के करें ना तो उसमें कुछ अच्छा निकलता है। कभी कभी होता है नुकसान, कभी कभी लगता है नहीं मैंने वो कहा था वो अच्छा था, उन्होंने कहा उसके सीन की वाट लगी, but it's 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 a part of the basically process which you are going through. क्योंकि जैसा बोलते हैं ना, पेंटिंग जब होता है, आदमी पेंटिंग करता है वो अकेला बैठ के पेंटिंग करता है, आजू बाजू में कोई नहीं होता, उसके मन का एक एक्सप्रेशन होता है जो वो आ, आ, पेंट करता है वो कैनवास पे आता है। कभी कभी उसका मीनिंग भी लोगों को मालूम नहीं होता कि इसने क्या एक्चुअली पेंट किया हुआ है। लोग बोलते हैं उसने शायद ये पेंट किया, वो तो नहीं मेरा मीनिंग ये था, नहीं था मेरा मीनिंग ये था। वो पेंटिंग की प्रोसेस है। Film is a is a commercial industry.
Right,
Film making is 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 a basically team work, is a is a collective effort, so there will be point of view.
collective effort it is, yes, right.
अब जो डर होता है ना मन में कि अरे करेक्शंस आ गए तो इसका मतलब मैंने काम अच्छा नहीं किया है, करेक्शन आया इसका मतलब मैंने सीन अच्छा नहीं किया, कि नहीं ऐसा नहीं होता। आई थिंक सब लोग मिल के एक फिल्म बनाना चाहते हैं और सबका एक पॉइंट ऑफ व्यू है। अगर आपका पॉइंट ऑफ व्यू स्ट्रांग है तो आप आप जीतोगे, अगर उनका पॉइंट ऑफ व्यू स्ट्रांग है आप तो वो जीतोगे, लेकिन इस ultimately the aim is to make a good film.
So but ये जो इंटरनल डिफरेंसेस, कॉन्फ्लिक्ट्स, ये तो बात इंटरनल की रह गई, लेकिन जैसे ओटीटी है तो ओटीटी में जैसे मूवीज़ में आप ज़्यादा गाली नहीं बकते हैं, ओटीटीज़ में आप देखें तो गाली के बिना ओटीटी होता ही नहीं है मोस्टली तो।
हाँ।
तो वो फ्रीडम कहीं ना कहीं ज़्यादा रह जाती है। तो कई बार ऐसा होता है कि ज़्यादा फ्रीडम क्या किसी को इररिस्पॉन्सिबल बना सकती है?
डेफिनेटली मैं खुद मानता हूँ कि हर आदमी का खुद के माइंड में एक सेंसर बोर्ड होता है। अगर मैं कल कहूँ मैं कुछ अलग कपड़े पहन के बाहर जाऊँ, मैं नहीं जाऊँगा क्योंकि मेरे मन में मैं खुद का एक सेंसर है। मैं मन में मालूम है कि मैं कैसे जाऊँगा, मैं मेरा आउटलुक क्या होगा, मैं कैसे दिखना चाहता हूँ, मैं कैसे जाना चाहता हूँ लोगों के साथ, ये मैं खुद सोचता हूँ। वैसे ही मेरे फिल्म में क्या होना नहीं होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, वो मेरे माइंड पे भी खुद के कुछ संस्कार होते हैं ना।
जो सेल्फ इमेज, आंतरिक छवि हमारी बनी भी है।
या मैं जानता हूँ ये ये फिल्म मेरे पिताजी माँ देखेंगे, मैं जानता हूँ ये फिल्म मेरी वाइफ देखेगी, मेरे बच्चे देखेंगे जो अभी छोटे हैं, ये सब देखेंगे ये फिल्म। तो मेरे माइंड में खुद का एक सेंसर होता है, मेरे माइंड में खुद का एक एथिक्स होते हैं खुद के कि मैं ये नहीं करूँगा, अगर मुझे वो करना भी है तो मैं उसको अलग ढंग से करूँगा। लाइक फॉर एग्जांपल मैंने जो बालक पलक फिल्म की थी, जो चौदह साल के बच्चे बच्चियों को सेक्स के बारे में कैसे मालूम पड़ता है इसके बारे में वो फिल्म थी। उस पूरे फिल्म में सेक्स ये वर्ड भी नहीं था। अब मैंने कॉन्शियसली मैंने वो वर्ड उस पर टाला, एक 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 टाला था मैंने कि मैं वो यूज़ नहीं करूँगा, क्योंकि मेरा प्लान ये था कि वो फिल्म पेरेंट्स एंड किड्स साथ में देखें, बच्चे पालक और बालक साथ में देखें, ये मेरा प्लान था। इसलिए मैंने एंड तक उस फिल्म में कोई भी वल्गर सीन नहीं यूज़ किया था, क्योंकि मेरा मन का खुद का सेंसर होता मेरे मन में। उस टाइम तो ओ टी टी भी नहीं था, सेंसर बोर्ड था, उन्होंने भी एक भी कट उसमें नहीं दिया और वो फिल्म रिलीज़ हुई, इतनी बढ़िया चली और सब पेरेंट्स के साथ फैमिली साथ में देखे, सेक्स एजुकेशन की फिल्म फैमिली साथ में देख रहे, बहुत बहुत अनोखा नज़ारा था वो। वो तो मेरे खुद के माइंड में जो सेंसर होता, मैं मेरे फिल्म में गालियाँ बहुत कम, बहुत कम, अगर आया तो ऐसा ही होता है, अदरवाइज़ नहीं। अगर हाँ, लेकिन अगर यूज़ है उसका, अगर ज़रूरी है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है इसके लिए, तो मैं वो यूज़ भी करूँगा। बट उसके लिए मुझे मैं मुझे खुद से झगड़ना पड़ेगा कि मैं सचमुच करूँ कि नहीं करूँ।
<laughs>
ये मेरा खुद का एक मन में एक एक सेंस
बट अगर जैसे कोई और director करते हैं तो ऐसा होता है कि वो तो पसंद आ जाता है आपको अगर आपने देखा और रियल है तो डज दैट हैपन, या उसको आप क्रिटिसिज्म की तरह देखते हैं?
होता है ना, मुझे होता है ना काफ़ी, यस यस, काफ़ी जगह पे मैं गाली देखता हूँ, मैं हंसता भी हूँ वो देख के।
अच्छा, बट आप खुद नहीं करेंगे, आपका वो सेंसर बोर्ड है, but you might you have the open mindedness to enjoy.
हम मैं खुद नहीं करता। आ, आ, हाँ, मुझे अच्छा भी लगता है कि कभी कभी देखा भी बहुत इंटरेस्टिंग है भाई। हाँ, उस कैरेक्टर को शायद यही चाहिए था कि वो इतना खूंखार था कि वो गाली देने के बिना काम ही नहीं करता, शायद वो कैरेक्टर वैसा हो ऐसा।
काम ही नहीं कर पाएगा।
लेकिन मेरे एक्सपीरियंस में मैंने अब तक ऐसा किया नहीं, शायद सब्जेक्ट आया नहीं, I don't know कि ऐसा कुछ डार्क सब्जेक्ट कल आएगा और लगा कि इसका सहारा लेना चाहिए, बहुत बड़ा मेरे मेरे खुद से झगड़ा होने वाला है उस टाइम।
कई बार बहुत हैक्टिक स्केड्यूल्स रहते हैं। अभी हम बात कर रहे थे कि अटल मूवी में आप धूप में शूट करना और लाइटिंग और वहाँ पे भी, सो कई बार इन हार्ड कंडीशंस में आप थकान महसूस कर सकते हैं, बर्नआउट महसूस कर सकते हैं, स्ट्रेस महसूस कर सकते हैं। सो किस तरीके से उसको हैंडल करते हैं आप, अपनी मेंटल स्ट्रेंथ को कैसे बनाए रखते हैं?
मैं जोक्स करता हूँ, मैं मैं सबको हंसाता हूँ सेट पे, और मुझे पहले से बेसिकली जब मैं एडवर्टाइजिंग में था तभी बहुत स्ट्रेस होता था, बिकॉज एक आदत होती है ना कि जब ऑफिस से घर पे निकलते हो ना साढ़े पाँच छः बजे, तभी क्लाइंट का फ़ोन आता है, बोलते हैं उसमें ना पूरी ऐड गलत है, वापस करो।
अच्छा,
और मुझे लेकिन कल सुबह देखनी है, तो पूरी रात आप ऑफिस में काम करते हो। कल सुबह ऑफिस आप करोगे, फुल दिन रात देखोगे, क्लाइंट कब देखेगा, क्लाइंट शाम को देखता है साढ़े पाँच बजे, ऑफिस से फ़ोन करता है नहीं मज़ा नहीं आया, वापस एक बार करो। मैं गया हूँ इससे। सिमिलरली जब भी मैं कोई टफ सिचुएशन में काम करता हूँ, जैसे मैं अटल हूँ में हम लोग नोएडा में शूट कर रहे थे, यूपी में शूट कर रहे थे, जून महीना था, forty eight forty six degree Celsius temperature था और कड़ी धूप थी, और वो सीन्स भी बहुत डिफ़िकल्ट सीन्स थे, लंबे लंबे डायलॉग थे, पंकज जी अमेजिंग काम कर रहे थे। एंड uh, कभी ऐसे मुड़ के पीछे देखो तो मेरा कैमरा का कोई लाइटिंग का बंदा गिर गया है फीट आके पीछे बिकॉज ऑफ द सनलाइट. तब उस सबके मन का डर निकालने के लिए, एक पूरा एटमॉस्फेयर लाइट करने के लिए मैं कुछ तो जोक करता था, अरे ऐसा होता है यार, धूप देखो ये हुआ वो अच्छा, सबके लिए कोल्ड ड्रिंक लेके आओ, ये हो। क्या होता है ना, हंसी जो होती है ना, हंसी वो लोगों के बड़े बड़े स्ट्रेस को भी ना रिलीव कर सकती है। और अगर आपका जो कैप्टन ही आप सबको हंसाएगा, आप सबके साथ वो रहेगा हमेशा, जो स्ट्रेस है उसको ईज आउट करेगा, तो सबके लिए वो बहुत ईजी हो जाता है। अगर मैं खुद स्ट्रेस लेना शुरू करूँ, क्योंकि मैं कैप्टन होता हूँ उस पर्टिकुलर सेट का, डेढ़ सौ दो सौ लोग रहते हैं उस दिन सेट पे, कभी कभी तो जूनियर आर्टिस्ट दो या तीन हज़ार भी थे हमारे सेट पे, जब बड़ी बड़ी सभाओं का शूट कर रहे थे हम लोग, तभी भी हाश धूप था। ऐसे टाइम पे एक तो खुद स्ट्रांग रहना, खुद हैप्पी रहना और सबको हैप्पी रखना। आपको कितना भी स्ट्रेस हो लेकिन वो दिखाना नहीं, आप खाली लोगों को पता लगे कि मज़ा आया है, ये भी एक टाइम है देखो, लेकिन शाम को सात बजे पैकअप करूँगा मैं आज, एक आज मैं आधा घंटे पहले पैकअप करूँगा, चलो। ऐसे करते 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 ना मुझे लगता है मैंने मेरे जो जो टीम होती है, लाइटिंग टीम, सेट वाली सेटिंग की टीम, बहुत हार्ड वर्किंग टीम होती है, उस सबसे आप अगर चिढ़ के बात करोगे ना शायद वो नाराज़ हो जाएंगे, लेकिन आप उन सबसे हंसी में हंसी से बात करोगे, आप उनमें से एक हो जाओगे तो सब लोग आपको आपसे जुड़ जाओगे। क्योंकि director का विजन होता है, एक आदमी निकलता है एक आइडिया लेके, वो वो आइडिया लेने वो आइडिया लेके निकलता है तब उसको एक प्रोड्यूसर आके मिलता है जो उस पर बिलीव करता है, उसको फाइनेंस आके मिलता है जो उसको बिलीव करता है, उसको स्टूडियो आके मिलता है जो उसको बिलीव करता है। बट उसके बाद में डेढ़ सौ दो सौ लोग आते हैं जो उस पर बिलीव करते हैं और वो दिन रात काम करने के लिए तैयार होते हैं। उन सब लोगों को बताना कि मैं आप में से एक हूँ, मैं मेरा ये ड्रीम मेरे अकेले का ड्रीम नहीं है, ये फिल्म बनाना मेरे अकेले का सपना नहीं है, ये हम सब का सपना है। चलो सब मिलके अच्छा कुछ तो करें, कुछ इंस्पायरिंग करें, तब जाके स्ट्रेस लगता नहीं, देन हर दिन चैलेंजिंग लगता है, देन नेक्स्ट दिन सब वापस उसी एनर्जी से वापस उठ के खड़े हो जाते हैं और शूट को आते हैं। तो आई थिंक मेरे लिए अगर पूछोगे तो मेरे लिए स्ट्रेस बस्टर का मंत्र है कि आप हंसो और सबको हंसाओ।
So actually this is a good way, smile करने से आप एक्चुअली अपने स्ट्रेस को दूर रख सकते हैं। सो, कई बार आप मेहनत करके पिक्चर बनाते हैं, कई बार सफलता मिलती है, कई बार असफलता मिलती है। So how do you deal with both of them? कई जैसे इनिशियल लेवल में आपको जल्दी जल्दी सक्सेस मिली, तो कई लोग सक्सेस के बाद एरोगेंट हो जाते हैं थोड़ा सा और काफ़ी बॉलीवुड के बारे में माना भी जाता है ये कि व्यक्ति बदल बदलने में ज़्यादा समय नहीं बिताते। सो, कैसे आप सक्सेस को हैंडल करते हो और फिर कभी अगर सेटबैक मिला तो उसमें किस तरीके से डील करते हो?
अभी क्या एग्जाम्पल देता हूँ मैं। 2023 में ताली को बहुत सक्सेस मिला।
जी।
I think top five web series में है वो 2023 में। मैं अटल को इतना सक्सेस नहीं मिला। थिएट्रिकल बोल रहा हूँ मैं। थिएटर थिएटर में इतना सक्सेस नहीं मिला।
क्रिटिकल अक्लेम तो काफ़ी मिला।
क्रिकेट क्रिटिकल अक्लेम बहुत मिला व्यूज़ बहुत अच्छे थे, लेकिन लोग आए नहीं उस टाइम फ़िल्म देखने के लिए। एक दिन लगा खाली, एक दिन मीन्स बहुत ही नर्वस था। मैंने प्रोड्यूसर को भी फ़ोन किया था, विनोद भानुशाली। उन्होंने बोला कि चलो रिस्टार्ट रिस्टार्ट करते हैं हम लोग। तो बोला, सर, लेकिन ऐसा लगा, नहीं नहीं वेट टेंशन मत ले वे हमने ने ऐसा काम किया है जो हम लोग को ज़िंदगी भर हम लोग प्राउड फील करेंगे। जब मेरे प्रोड्यूसर ने जितने इतना पैसा उसमें इन्वेस्ट किया है, अगर उनको इतनी पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी उनमें ही है कि हमने ऐसा काम किया जो हम लोग ज़िंदगी में प्राउड रखेगा। बस एक दिन, उस एक दिन के बाद मैं नॉर्मल हूँ। एंड मैं अभी भी वैसा हूँ जैसा मैं पहले एडवर्टाइजिंग में था। आज मैं आपके इंटरव्यू के लिए आया, इसलिए फुल पैंट पहन के आया हूँ। मैं नॉर्मली शॉर्ट्स और चप्पल में रहता हूँ। जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ मेरे आ, मेरे साथ लोगों के मैक्सिमम सेल्फी आइदर वड़ा पाव की गाड़ी पे है या मिसल पाव की गाड़ी पे है। मैं सुबह जाता हूँ ब्रेकफास्ट के सब लोग आके सेल्फी निकालते पहले बोलते आप वही हो ना जो director हो अटल जी के? बोला हाँ मैं वही हूँ। क्या बात करो आप यहाँ आते हो? बोला हाँ तो क्या हुआ, मेरी स्कूटर है जिस पे मैं थाना में घूमता हूँ। लाइफ अभी भी वही चल रहा है, क्योंकि मैं हमेशा मानता हूँ कि एक तो ज़िंदगी का सबसे बेस्ट काम आप एंड तक नहीं करते, वो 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 प्रोसेस है, वो चालू ही रहता है, चालू ही रहता है, चालू ही रहता है। आपको लगता है नटरंग अच्छी थी तो बालगंधर्व अच्छी बनी, बालगंधर्व अच्छी थी तो बालक पलक अच्छी बनी, करते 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 ताली अच्छी बनी, ताली अच्छी बनी तो अटल जैसा कुछ अच्छा काम हुआ आज से। मालूम नहीं आगे क्या है, आगे क्या होने वाला है। अगर मैं सोचने बैठूँ कि मैं सक्सेसफुल काम कर रहा हूँ, वो बॉक्स ऑफिस के आंकड़ों पे है, तो आई थिंक ये गलत है।
राइट।
जो मैंने सोचा था, जो मैंने बिलीव किया था, जो सब्जेक्ट मुझे लोगों तक लेके आना था, मैंने वो किया। मेरे लिए यही सक्सेस है कि मैंने वो किया, क्योंकि वो करना ही इटसेल्फ बहुत डिफिकल्ट प्रोसेस थी। जैसे अटल जी की फिल्म थी या ताली थी, वो फिल्म के प्रोसेस ही एक एक डेढ़ डेढ़ साल की थी। वो एक डेढ़ साल मैंने बिलीव किया उस पर, मैंने बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ किया, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया कि जा जो मुझे करना था, मैंने वो किया जो मुझे करना था और मैंने एंड तक वो किया। उसके फिगर्स क्या आए, थिएट्रिकल क्या आए, वो आई थिंक मेरे हाथ में नहीं था। जो मेरे हाथ में था एक अच्छी फिल्म बनाना, मैंने वो डेफिनेटली किया। I am very happy about that. हाँ, अगर मैंने बुरा काम किया होता और सक्सेस मिलता तो भी शायद मुझे इतनी खुशी नहीं होती, पर मैंने अच्छा काम किया और जब अच्छे काम को सक्सेस मिलता है तो इस इस इससे लॉटरी, कि अच्छा काम भी अच्छा हुआ है और सक्सेसफुल भी फिल्म हुई है।
हाँ।
मैं पहले हिस्ट्री मैंने काफ़ी ऐसा काम किया जो मन से किया हुआ काम है, दिल से किया हुआ काम है, उसको सक्सेसफुल बहुत मिला है।
राइट।
आई थिंक मिलेगा, आई थिंक वेरी सून वो भी हो जाएगा जब बॉक्स ऑफिस पे आ, मैंने की हुई फिल्म सुपर हिट होगी, सौ दो सौ करोड़ का बिजनेस भी करेगी और मुझे सेटिस्फैक्शन भी मिलेगा कि मैंने ये काम किया है। बहुत जल्दी ये भी हो जाएगा।
जो कमर्शियल आर्ट की आप बात करते हैं, ये दोनों दोनों पार्ट <laughs> बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया।
जो कमर्शियल और आर्ट दोनों होना चाहिए। यस,
सो, uh, अपनी पूरी लाइफ में से स्पेशली जो बिगनर लेवल पे आप ही की इंडस्ट्री में है, उनको आप क्या लेसन देना चाहेंगे? क्योंकि uh, किसी भी फील्ड में आप शुरू कर रहे हो तो वो एक बहुत स्ट्रगल का फेज़ रहता है और उस टाइम पे वो स्ट्रेंथ मेंटली टफ रहना और अपने आप को मोटिवेटेड रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो what lesson you would like to give to the people who are beginner in maybe in this field or any field?
basically I like this uh, word, the three the three words, conceive, believe, achieve. I love those words. Why I love those words? Because why conceive is important? Because in this new generation, there are lots of things you can conceive. I can become fashion designer, I can become interior designer, I can become writer, I can become editor, I can become a financial person, I can become IT, I can become anything. There are lots of things I can conceive. First decide what you want to conceive. So conceive is very important. I want to become a writer or I want to become a director. So you conceive it. Now once you conceive it, there are lots of things comes to your mind कि नहीं उससे अच्छा वो भी कर सकता था मैं, उससे अच्छा मैं वो भी कर सकता था, या यार इसमें कुछ हो नहीं है, आठ महीने में कुछ काम नहीं मिला तो मैं गाना गा के देखूँ क्या। तो फर्स्ट आपने जो कंसीव किया उस पर आप बिलीव करो कि मैंने जो कंसीव किया है मुझे वही करना है। Believe in it, work hard, failure आएंगे बट अगेन उस पर काम कीजिए।
Right.
फेलियर से सीखो वापस काम करो, फेलियर से सीखो वापस काम करो, लेकिन कंसीव को मत भूलना। जो कंसीव है उसको ही, उस पर ही बिलीव करना और डटे रहना। अगर आपने ये किया, conceive and believe, then only you can achieve. Then there is a third path going on, जहाँ पे आप जिसने जिस पे कंसीव किया, जिस पे बिलीव किया है, अभी उस पर उसको अचीव करने का ये चालू हो गया। वहाँ पे हार्डवर्क करो, वहाँ पे जो कंसीव किया, जो बिलीव किया है उसको ही एंड तक लेके जाओ। जैसा हम बोलते हैं कि एक दो साल पहले एक छोटा जर्म आता है आइडिया का, जो हम लोग कंसीव करते हैं, तब दस पंद्रह आइडियाज़ होती है, ये करो या ये करो, ये आइडिया करो कि ये आइडिया करो, ये भी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ये भी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, बट हम कंसीव एक स्टोरी करते हैं, उस पर हम बिलीव करते हैं, उस पर दो तीन साल काम करते हैं, मेहनत करते हैं, तब जाके कुछ अचीवमेंट होती है। अदरवाइज अगर मैं बीच में एक सब्जेक्ट छोड़ दूँ, दूसरा सब्जेक्ट पकड़ूँ, दूसरा सब्जेक्ट पकड़ूँ, तीसरा सब्जेक्ट छोड़ दूँ, आई थिंक कभी फिल्में नहीं बनेंगी ऐसी, या कभी कोई director नहीं बन सकता। तो I think conceive, believe, achieve for me is a way. मैंने मैं टेबल पे लिखा है ऊपर जब मैं यहाँ में काम करता हूँ, conceive full stop, believe full stop, achieve full stop. Very difficult, but if you consistent and if you can uh, follow this conceive, believe, achieve, I think everybody can be, at least मैं बोलता नहीं सब लोग सक्सेसफुल होंगे, बट सबको वो सेटिस्फेक्शन मिलेगा कि यस मैंने हार्डवर्क किया है, मैंने कोशिश की है। कोशिश करना बहुत इंपॉर्टेंट है।
सो ट्रू। एक बार खुद को जवाबदाही रहेगी कि खुद से बात करने में नज़र झुकेगी नहीं कि भाई मेरी तरफ से कोई एफर्ट की कमी नहीं रही।
या
That is I think very crucial.
या
So now before we move to the rapid fire, any lesson that you want to give to our audience?
Audience को इतना ही बताना चाहता हूँ कि बेसिकली कोई भी director या राइटर या फिल्म मेकर ये बना के अगर फिल्म बनाए कि ये फिल्म सुपरहिट हो तो कभी सुपरहिट नहीं होती। और ये सोच के फिल्म बनाए कि इसको नेशनल अवार्ड मिले तो उसको नेशनल अवार्ड नहीं मिलता। आई थिंक फिल्म मेकर ने फिल्म बनानी चाहिए जो उसको दिल को छूती है। फिल्म मेकर ने फिल्म बनाना चाहिए जो कहानी उसको लोगों को बतानी है काफ़ी सालों से। आई थिंक ऐसी कहानियाँ इस ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आती है। जितनी भी जितने भी फेमस फिल्में हैं, जितने भी क्लासिक्स फिल्में हैं, सुपरहिट फिल्में हैं, आई थिंक वो सभी फिल्में इसलिए बनाई गई है किसी को बनानी थी, किसी को कहानी बतानी थी। आई थिंक उसने सोचा नहीं था एक फिल्म हिट होगी या ये फिल्म फ्लॉप होगी या इस फिल्म को अवार्ड्स मिलेंगे। उनमें पैशन था फिल्म बनाने का, फिल्म मेकिंग का। तो आई थिंक मेरे जैसे ऐसे काफ़ी सारे डायरेक्टर्स हैं, काफ़ी सारे प्रोड्यूसर्स हैं, काफ़ी सारे राइटर्स हैं जो फिल्म बनाते हैं क्योंकि वो उनको फिल्म बनानी है, उनको उनको कहानी बतानी है आपको। तो आई थिंक आपको जब कोई भी अच्छी फिल्म लगे, आपने कुछ सुना कि अच्छी फिल्म आ रही है, तो किसी की भी हो, आप जाके प्लीज़ वो थिएटर में देखिए। आई थिंक उन सबको वो ब्लेसिंग मिलेगा।
लवली रवि जी, बहुत ही डेप्थ में आपने चीज़ों को समझाया, जो आपने कहा था शुरुआत में कि क्रिएटिविटी मीन सिंप्लिसिटी, जो कई कॉम्प्लेक्स चीज़ों को आपने सिंप्लीफाई करके बताया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और now we will move to the rapid fire. Ready?
All set.
किसी और फिल्म मेकर का कौन सा डायरेक्टोरियल डेब्यू आप विश करते हैं कि आपका होता?
इम्तियाज़ अली का जो फर्स्ट फिल्म थी उनकी लव स्टोरी थी, and I love that film, बहुत ब्यूटीफुल फिल्म थी वो।
आपके गांव से आई किस विजडम ने आपकी फिल्म मेकिंग को सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया?
ज़मीन पे रहो, डाउन टू अर्थ रहो।
डाउन टू अर्थ.
बिकॉज जब नटरंग हिट हुई थी, मैं गांव में गया था, तो मेरे गांव ने किसी, मेरे गांव में थिएटर ही नहीं है, फिल्म थिएटर नहीं है एक सौ सौ किलोमीटर तक। तो मैं जब गांव में गया, नटरंग सुपर हिट हुई थी बॉम्बे में, और एकदम मैं सडनली लोग मेरा साइन भी लेने लगे थे। गाँव में गया था, नाटक का सेट लग रहा था, किसी ने मेरे पास आके कलर का डब्बा दे दिया, चाहे पेंट कर दे करके, मैं फुल दिन वो पेंट करते रहा। तो I think down to earth.
आपकी कौन सी फिल्म बनाने में सबसे ज़्यादा चैलेंजेस आपने महसूस किए और क्यों?
नटरंग मेरी पहली फिल्म थी। क्या जब director पहली बार काम करता है तो लोगों का भरोसा कम होता है कि ये करेगा कि नहीं करेगा, इससे हो पाएगा कि नहीं पाएगा, अब तक तो उसने ऐड की है, थर्टी सेकेंड में फिल्म तो नहीं ख़त्म करेगा।
<laughs>
तो पहली फिल्म थी जिसको लोगों को कन्विंस करने के लिए टाइम लगा। और क्या होता है ना कि पहले फिल्म में आप सबसे नए होते हो, तो आपके बारे में ज़्यादा पीआर नहीं होता, आपके बारे में ज़्यादा पब्लिसिटी नहीं होती, क्योंकि आप नए हैं, आप तो नए director हैं। तो उस टाइम बहुत डिफिकल्ट था लोगों को बताने के लिए हाँ ये फिल्म मैंने की है, <laughs> तो इसको और दो साल लगे। तो मेरे लिए खुद के लिए पहली फिल्म बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए थी कि उसी फिल्म में मैं सीखा, उसी उसने फिल्म उसी फिल्म ने मुझे बनाया, मैंने फिल्म को बनाया इससे ज़्यादा उस फिल्म ने मुझे बनाया नटवर ने।
राइट।
तो that film is very important for me.
अगर आप किसी भी आर्टिस्ट के साथ कोलेबरेट कर सकते हैं, चाहे वो ज़िंदा हो या गुजर चुके हों, तो वो कौन होंगे?
Satyajit Ray.
क्या ज़्यादा ग्रेटिफाइंग है, नेशनल अवार्ड जीतना या ऑडियंस का प्यार जीतना?
ऑडियंस का प्यार, बिकॉज नेशनल अवार्ड मिलने से भी ऑडियंस का प्यार ही मिलता है, बट बट ऑडियंस का प्यार मिलने से नॉट नेसेसरी नेशनल अवार्ड मिलता है।
वो कौन सी एक मूवी है जो आप बिलीव करते हैं हर एस्पायरिंग फिल्म मेकर को देखनी चाहिए?
चिल्ड्रन ऑफ हेवन।
कौन सा जोनर है जो आपने अब तक एक्सप्लोर नहीं किया है पर विश करते हैं कि आप करें?
हॉरर।
हॉरर।
हाँ, बिकॉज मैं बहुत डरपोक हूँ, मैं रात को सोते हुए कभी लाइट लगा के सोता हूँ एंड uh, जब हमारे घर पे हॉरर फिल्म लगती है तो मेरी वाइफ ऐसे दिखती है, मैं ऐसा दिखता हूँ। तो I think I can make a good horror film, तो मुझे हॉरर फिल्म करनी है।
वो कौन सा एक एलिमेंट है जो आप बिलीव करते हैं हर कहानी में होना चाहिए इम्पैक्ट डालने के लिए?
स्टोरी होनी चाहिए।
सिनेमा में mental health को पोर्ट्रे करने का आपका फेवरेट तरीका क्या है?
मैंने एक फिल्म की थी कच्चा नींबू, जो मेंटली रिटायर्ड चाइल्ड पे थी, जिसमें मैंने एक्टिंग की थी। And I think mental health अगर फिल्म में आपको दिखानी है तो आपको सबसे पहले उस आदमी की psychology को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा जो mental health से जा रहा है।
राइट।
बट वो psychology अलग होता है, वो चीज़ों को अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देखता है, तो वो आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, देन उसको आपको पोर्ट्रे करना पड़ेगा। तो I think to portray mental health you have to get into the psychology of that particular person, कि वो चीज़ों को अलग तरीके से देखते हैं।
फिल्म मेकिंग के प्रेशर के बीच में आप अपने मेंटल वेलबींग को कैसे मैनेज करते हैं?
जोक्स।
तो एक जोक सुनाई दीजिए ना हमारे दर्शकों को भी।
अभी अभी फटक से जल्दी याद नहीं आएगा, लेकिन ना मैं हमेशा जब कुछ भी डिफिकल्ट पॉइंट होता ना, अभी कुछ कुछ कॉमेडी याद करता हूँ, कुछ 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 देखा होगा यूट्यूब यूट्यूब पे ऐसा ही कुछ कॉमिक, तो वो याद याद करता हूँ।
<laughs>
और ख़ुद को मैं हैप्पी सिचुएशन में रखता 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 हूँ। जो दो मैं बाजू बाजू में इतने संकट चालू होते हैं, लाइक फॉर एग्जांपल गाना शूट कर रहा हूँ, एक दिन में शूट करना है एंड सुबह सात बजे से बारिश गिर रही है, बारिश रुकी नहीं रही, प्रोड्यूसर को पूछ रहा है कि अभी शूटिंग रोकना है, अभी अगर रोका तो कैसे करेंगे आगे जाके हम। तब तक मस्त भी कोई तो कॉमेडी देख के चालू मन में एक, एक कोई कॉमेडी या ड्रामा या कोई कॉमेडी सीन देखते रहता हूँ मन में कि, कि जाएगा ये भी जाएगा। और जैसे ही वो बारिश गई, जो गाना शूट करने के लिए हमने दो दिन रखे थे, मैंने दो घंटे में शूट किया था। तो मैं उन इन बिटवीन इस इसमें मैं पॉजिटिवली यही सोच रहा था कि तो जाएगा, ये तो अभी आया है, ख़त्म हो जाएगा, ये संकट भी अभी आया है वो टेम्परेरी है, थोड़ी परमानेंटली रहने वाला है, जो भी हुआ है इट्स टेम्परेरी। सो उसके लिए इतना इतना क्यों सोचूं जो मेरे काम पे परमानेंटली इम्पैक्ट करे।
तो इतना सोचना चाहिए उसके बारे में, टेम्पररी चीज़ है, जाएगी।
लवली लवली रवि जी, बहुत ही सटीक आंसर्स और बहुत ही डेप्थफुल कॉन्वर्सेशन रहा। और एंड में जो इनर वेलनेस का इनिशिएटिव हमने लिया, इसके बारे में आप अगर कुछ कहना चाहें तो।
मुझे लगता है इनर वेलनेस आज की तक में बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज आउटर वेलनेस के लिए there lots of tools, there lots of medical medicine, there this and that.
जी।
Inner well wellness आपको खुद को ही बेसिकली अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, yes you are ill. I think वही सबसे पहला ये है कि वो अंडरस्टैंड करना itself is a task. Once you understand that, वो इनर वेलनेस को आप कैसे कॉन्कर करोगे, उससे आप कैसे बाहर निकलोगे, ये सब आपके खुद के हाथ में है। तो इसके लिए बेसिकली आप किसको मिलते हो, क्या करते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मेरे लिए आज आज की तारीख में inner wellness is the most important thing. And जैसे मैंने बोला आउटर वेलनेस के लिए lots of tool, inner wellness you are the only tool. So basically आपको खुद को उस इनर वेलनेस, आपको खुद को वो इनर वेलनेस से बाहर निकलने के लिए आपको खुद को ही वो करना पड़ेगा। And that's most important to understand करना कि आप थोड़े इल हो। नहीं करता कोई अंडरस्टैंड, मैं क्यों बीमार हूँ, <laughs> क्योंकि ये बीमारी का नाम बीमारी नहीं है ना। That's so that's the main thing.